हम लोग नारा देते थे कि जब इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ते थे, बेकारों को काम दो या बेकारी का दाम दो।
सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री श्री akhilesh yadav जी का एक बयान है कि हम कार्यकर्ताओं की सही से ट्रेनिंग नहीं करा पाए।
ट्रेनों की गंभीर समस्या है, रोजगार की समस्या है ही, उठाया हमने ज़रूर है, लेकिन सरकार के अभी कानों पर जूं नहीं रेंग रही है। अभी शिवाजी की, की मूर्ति को आपने देखा, ये बीजेपी के लोगों को क्वालिटी से काम कराना नहीं आता है।
महाराष्ट्र में जी।
महंगाई है, बेरोजगारी है, जातीय जनगणना है, आरक्षण है, मुसलमान भाइयों के लिए तो नफरत फैला रखी है।
इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र रहे, छात्र राजनीति का क ख ग वहीं से सीखा।
कोई क्षेत्र ऐसा नहीं छूटा जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने जहाँ पे नए मुकाम ना हासिल कराए हों। मैं कोशिश करूंगा कि उनकी हर उम्मीद को पूरा कर सकूं जो माननीय akhilesh जी ने जिस उम्मीद से भेजा है।
ये कहानी शुरू होती है सैफई से। श्री मुलायम सिंह यादव के भाई हुआ करते थे रतन सिंह यादव। साल 2003 में उनके बेटे और ब्लॉक प्रमुख रणवीर सिंह यादव का असमय निधन हुआ। समाजवाद के गढ़ इटावा में एक रिक्त स्थान निर्मित हुआ। तब दिवंगत श्री मुलायम सिंह यादव ने एक फोन मिलाया। ये फोन किया गया था पूर्व का ऑक्सफोर्ड कहे जाने वाले इलाहाबाद विश्वविद्यालय के एक छात्र को। श्री मुलायम सिंह यादव ने उस छात्र को इटावा वापस आने के लिए कहा और वहीं से सब कुछ बदल गया। वो छात्र ब्लॉक प्रमुख बना, फिर मैनपुरी से सांसद, फिर बदायूं और अंत में azamgarh से सांसद। वकालत और राजनीति विज्ञान की शिक्षा हासिल करने वाले, चौदहवीं लोकसभा में सबसे कम उम्र का सांसद होने का रिकॉर्ड बनाने वाले, संयुक्त राष्ट्र महासभा को हिंदी में संबोधित करने वाले samajwadi party से सांसद श्री धर्मेंद्र यादव, जिन्होंने 2022 का azamgarh उपचुनाव 8000 वोट से हारने के बाद कहा, मैं चुनाव हारा हूं, हिम्मत नहीं। और 2024 का लोकसभा चुनाव 1.5 लाख से ज्यादा वोट से जीतकर कहा, नेताजी न होते तो मुझे azamgarh में कौन जानता। अपने साक्षात्कारों की श्रृंखला में आज उनसे हमने कई पहलुओं पर बात की। तो आइए जानते हैं कि क्या है देश के एक दिग्गज विपक्षी नेता और सांसद का भावनात्मक पक्ष, विपक्ष का रोड मैप, azamgarh, उत्तर प्रदेश को लेकर उनका नजरिया और देश के कई अहम मुद्दे। आज हम एक ऐसे शहर में हैं जो एक विचारधारा के लिए जाना जाता है, एक विचारधारा की राजनीति के लिए जाना जाता है, जहां से आने वाले सियासी किरदार कद्दावर रहते हैं, अपने लोगों के लिए स्टैंड लेना जानते हैं और शायद इसीलिए यहाँ की राजनीति बेहद परंपरागत शैली में होने के बावजूद अक्सर चर्चा और सार्थक विमर्श के दायरे में रहती है। तो ऐसे ही एक विचारधारा से आने वाले देश के सशक्त राजनीतिक किरदार, वर्तमान में azamgarh से सांसद श्री धर्मेंद्र यादव जी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, तो मेरा सबसे पहला प्रश्न तो यही है कि जैसे नेताजी का एक बयान है कि इटावा अगर दिल है तो azamgarh धड़कन है, तो इस azamgarh के लिए विकास का रोड मैप क्या है?
देखिए, azamgarh के विकास का रोड मैप तो सद्य नेताजी ने ही तैयार किया है ही नहीं बल्कि चलाया और बनाया। आज azamgarh कमिश्नरी है तो सद्य नेताजी की देन है, मेडिकल कॉलेज तो सद्य नेताजी के कार्यकाल का है, आज एयरपोर्ट है तो सद्य नेताजी ने दिया, आज azamgarh में अगर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है तो माननीय akhilesh yadav जी के कार्यकाल की है। और तमाम जो कुछ भी azamgarh में आप देख रहे हो वो समाजवादियों की देन है। यहाँ के हमारे नेताओं के मांग पर, इच्छा पर सद्य नेताजी और माननीय अखिलेश जी लगातार azamgarh की तरक्की के लिए काम किए हैं और जो परंपरा उन्होंने डाली है, जो विकास की रूपरेखा उन्होंने रखी है, उसी को आगे बढ़ाना ही मैं अपना दायित्व समझता हूँ।
सर, देश का जो वर्तमान विपक्ष है वो बेरोजगारी जैसे संवेदनशील मुद्दे को लेकर बेहद आक्रामक रहता है। तो अगर मान लीजिए भविष्य में जब आप सत्ता में आते हैं और अभी से ही इसको लेकर आपका एक, अ, स्टाइल शीट क्या है, इसको लेकर क्या?
देखिए, बेरोजगारी के मुद्दे पर समाजवादी लोग लगातार रोजगार देने के पक्ष में रहे और जब जब समाजवादियों को मौका मिला पिछली सरकारों में, तब आप देखेंगे कि लाखों लाख नौजवानों को केवल उत्तर प्रदेश सरकार की ताकत पे रोजगार दे के दिखाया है। हम लोग नारा देते थे कि जब इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ते थे, बेकारों को काम दो या बेकारी का दाम दो, बेरोजगारी भत्ता दिया, रोजगार दिया, लैपटॉप दिया, कन्या विद्याधन की योजनाएं दी, तमाम तरह की योजनाएं जो कि आपके पास समय नहीं होगा, इतनी योजनाएं समाजवादी लोग चला चुके हैं। और निश्चित तौर पे आने वाले समय में जब आदरणीय अखिलेश जी के नेतृत्व में सरकार बनेगी तो बहुत ऐतिहासिक नौजवानों के लिए काम होने वाले हैं। ये नौजवानों को यकीन है, भरोसा है, क्योंकि नौजवान निराश हो गए हैं। कुछ समय के लिए बहुत से नौजवान ऐसे थे जो झूठे वादों में फंस गए। दो करोड़ रोजगार हर साल मिलेगा, रोजगारी खत्म हो जाएगी, बेरोजगारी खत्म हो जाएगी, तमाम तरीके की जो बातें बीजेपी के लोगों ने उठाई थी और आप मीडिया के लोगों ने बहुत साथ दिया था। कुछ समय के लिए नौजवान गुमराह ज़रूर हुए, उनकी बात का भरोसा ज़रूर किया, लेकिन आज दस साल के मोदी के कार्यकाल और सात आठ साल के योगी जी कार्यकाल के बाद लोग निराश हैं। मामूली बात नहीं है, पंद्रह से ज़्यादा परीक्षाएं इसी प्रदेश के अंदर पेपर लीक के माध्यम से रद्द हो चुकी हैं, कोई मामूली बातें नहीं है। और लोगों को एहसास है, नौजवानों को, कि सरकार जान के सुनियोजित तरीके से पेपर लीक कराती है जिससे रोजगार न देना पड़े।
सर, सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री श्री akhilesh yadav जी का एक बयान है कि हम कार्यकर्ताओं की सही से ट्रेनिंग नहीं करा पाए और भविष्य में लेकिन इसको लेकर और सक्रियता से आगे बढ़ेंगे।
वो हो सकता है किसी पर्टिकुलर परिप्रेक्ष्य में कही हो, तो ये पार्टी में ट्रेनिंग लगातार अपग्रेड करना तो ये सतत प्रक्रिया है, वो तो चलती रहेगी, उसको कोई अदरवाइज लेने की जरूरत थोड़ी है।
यहाँ पर कुछ सर, कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो आपको लगता हो कि जिन्हें, अ, राजनीतिक पटल पर थोड़ा और प्राथमिकता देने की आवश्यकता है बतौर विपक्ष?
नहीं, सवाल azamgarh के है, जैसे सबसे महत्वपूर्ण azamgarh की समस्या है बाढ़ की। अभी azamgarh बाढ़ग्रस्त है। कल ही मैं बाढ़ इलाकों में था और कल मैं फिर भी जा रहा हूँ दूसरे क्षेत्र में। तो बाढ़ एक गंभीर समस्या है, ट्रेनों की गंभीर समस्या है, रोजगार की समस्या है ही। इस तरह से तमाम समस्याएं जिनके प्रति हम लोग अवेयर भी हैं, चिंतन भी कर रहे हैं, मंथन भी कर रहे हैं और जो करने के लायक हैं अभी विपक्ष के तौर पे। अभी सदन में आया था बजट का सेशन, मैंने उस सदन में azamgarh की कई समस्याओं को उठाया था, उठाया हमने ज़रूर है, लेकिन सरकार के अभी कानों पर जूं नहीं रेंग रही है। अभी हम लोग और संघर्ष करेंगे इसके लिए।
सर, इंफ्रा जो प्रदेश का वर्तमान इंफ्रास्ट्रक्चर है, वर्तमान सरकार कई दावे करती है कि बहुत ठीक चल रहा है, तो आपको क्या लगता है कि ये आपके जो 2017 का कार्यकाल था तो ये उससे बेहतर है?
ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसकी प्रधानमंत्री जी ने, इसी azamgarh की अगर हम बात करें तो प्रधानमंत्री जी ने एक कमरे का उद्घाटन किया था एयरपोर्ट पे और ठीक तैंतीसवें चौंतीसवें दिन उसमें आग लग गई थी। अभी शिवाजी की, की मूर्ति को आपने देखा, आप तमाम जो एक्सप्रेस वे इनके गड्ढे देखिए, इनके इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में कहीं कोई क्वालिटी नहीं है।
महाराष्ट्र में जी,
आप चले आइए बलिया बॉर्डर से शुरू करिए, लखनऊ तक चले जाइए, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे जो माननीय akhilesh जी के डिज़ाइन किया हुआ एक्सप्रेस वे, उस डिज़ाइन में बहुत सारी इन्होंने कट शॉर्ट की डिज़ाइंस, कहीं आपको बैठने की जगह नहीं है साढ़े तीन सौ किलोमीटर की यात्रा में। ये है बीजेपी का मॉडल। आप चले जाइए बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे को देखिए कितनी उसमें दिक्कतें हैं। ये है बीजेपी का विकास मॉडल। ये बीजेपी के लोगों को क्वालिटी से काम कराना नहीं आता है, क्योंकि ये केवल नफरत फैलाना जानते हैं, नफरत फैला के राजनीतिक फायदा लेना जानते हैं, इसके अलावा ये कुछ नहीं समझते।
क्या सर महंगाई मुद्दा है?
बिल्कुल मुद्दा होगा, क्यों नहीं होगा।
मतलब
बहुत से मुद्दे हैं देश के सामने, महंगाई है, बेरोजगारी है, जातीय जनगणना है, आरक्षण है, पीडीए के लोगों को हक न्याय अधिकार दिलाना है, लेटरल एंट्री जो बीजेपी के लोग भर रहे हैं उसको रोकना है, जो आयोगों के माध्यम से तमाम तरीके का न्याय अत्याचार हो रहा है दलित पिछड़े लोगों के साथ, मुसलमान भाइयों के लिए तो नफरत फैला रखी है। इन तमाम मुद्दों पर समाजवादी लोग लगातार संघर्ष कर रहे हैं और उम्मीद है कि जनता समर्थन भी देगी और सत्ताईस के बाद हर समस्या का समाधान भी करेंगे।
मेरे अंतिम दो प्रश्न हैं सर। आ, आप इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र रहे, छात्र राजनीति का क ख ग वहीं से सीखा आपने, और 2003 में एक, एक फ़ोन कॉल के बाद सब कुछ बदल गया, तो उस दौरान का, उस दौर का कोई ऐसा किस्सा, कोई ऐसा घटना?
नहीं, बहुत से किस्से हैं, अब किस्सों में जाएंगे तो बहुत लंबी बातें हो जाएंगी, आ, लेकिन मैं समझता हूँ श्रद्धेय नेताजी की इच्छा रही कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय के बारे में उनके दिल में जो स्थान था, उन्होंने एक मौके पर इलाहाबाद में कहा भी था कि मैं खुद पढ़ना चाहता था इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में, लेकिन इटावा का डिग्री कॉलेज खुल जाने के कारण और चूंकि इलाहाबाद सैफई से दूर था, इसलिए नेताजी तो नहीं पढ़ पाए, नेताजी मुझे पढ़ने का भेजा था और मुझे सौभाग्य मिला गौरवशाली यूनिवर्सिटी में पढ़ने का, जाकर बहुत ऐतिहासिक हर फील्ड में, साहित्य के क्षेत्र में है, राजनीति के क्षेत्र में है, लॉ के क्षेत्र में है, आपके प्रशासनिक क्षेत्र में है, न्यायिक क्षेत्र में, कोई क्षेत्र ऐसा नहीं छूटा जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने जहाँ पे नए मुकाम ना हासिल कराए हों।
जी।
तो ऐसे शानदार कैंपस में मुझे रहने का मौका मिला, बहुत कुछ सीखने का मौका मिला है और शायद वो बहुत सारी चीज़ें उस समय की सीखी हुई आज काम भी आ रही हैं।
अंतिम प्रश्न है सर, 4 जून 2024 जब चुनाव परिणाम आए, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और पहले आप प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बेहद भावुक नजर आते हैं। तो क्या है कि सर, नेताओं का ये पहलू जो भावुक पहलू है, ये बहुत कम नजर आता है राजनीतिक मंचों पे या प्रेस वार्ता के दौरान। तो और आपने कहा भी है कई जगह कि शायद राजनीति में मैं बहुत सच बोलता हूँ, इसलिए राजनीति थोड़ी कठिन है मेरे लिए। तो सर ये आम आमतौर पर
नहीं, वो स्वाभाविक है, इतनी ऐतिहासिक जीत हुई थी पार्टी की, मेरी खुद की भी, तो नेताजी की याद आई। और इटावा जैसा आपने शुरू किया, इटावा दिल azamgarh धड़कन,
2003
नहीं, नेताजी ने जो azamgarh के लिए माना, समझा, कहा, तो आज अगर नेताजी के रिश्ते ना होते तो शायद मैं azamgarh चुनाव कैसे लड़ता। उन्हीं परंपराओं को आगे बढ़ाया आदरणीय अखिलेश जी ने, मुझे भी सौभाग्य दिया, ये बड़ी बात है। तो ये एक अलग तरह की चीज़ है जिसको जो एहसास करने वाले लोग हैं वो एहसास कर सकते हैं, जो नहीं करने वाले उनको मुझे कराने की आवश्यकता नहीं।
नहीं, श्रद्धांजलि सभा में भी जब आ, आ, नेताजी का पार्थिव शरीर था तो इकलौते मंच पर भावुक आप ही नजर आए थे।
अब इन सवालों पर ना जाइए।
ठीक है, अंतिम में सर प्रदेश और अपने शहर के लोगों के लिए कोई संदेश देना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से?
मैं इतना ही कह सकता हूँ, azamgarh के लोगों के लिए जिस उम्मीद से मुझे जिताया था, मैं कोशिश करूँगा कि उनकी हर उम्मीद को पूरा कर सकूँ। बहुत ऐतिहासिक जगह है azamgarh, कई मायनों में बहुत अलग है। हालांकि हर ज़िले की, हर क्षेत्र की अपनी खूबियाँ होती हैं, लेकिन azamgarh की भी कुछ अलग तरह की चीज़ें हैं जो शायद दूसरी जगह नहीं है। यहाँ के लोगों की जो उम्मीदें हैं, उस जो माननीय अखिलेश जी ने जिस उम्मीद से भेजा है, मैं कोशिश करूँगा पूरी करूँ। और समाजवादियों की जो लड़ाई, जो सच्ची लड़ाई है, उस लड़ाई को लड़ने में कोई कसर नहीं आने दूँगा। ये वादा है मेरा प्रदेशवासियों से भी, नौजवानों से, किसानों से, दलित भाइयों से, मुसलमान भाइयों से, पिछड़ों से, पीडीए परिवार के लोगों से, कि जिस उम्मीद से भेजा है हर उम्मीद को पूरा करने में हर संभव प्रयास करूँगा।
ये थे हमारे साथ azamgarh के सम्मानित और कद्दावर सांसद श्री dharmendra yadav जी।